हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं बेटा चैप्टर नंबर 10 Circle. यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि Circle होता क्या है, उसका Introduction पढ़ेंगे और कुछ प्रॉपर्टीज़ पढ़ेंगे कि Circle से रिलेटेड जो भी हम चीज़ें यूज करेंगे अपने चैप्टर में वो क्या-क्या हैं। तो सबसे पहले अगर मैं Circle की बात करूं, वैसे देखने में तो आपको पता होगा कि Circle जो होता है एक राउंड शेप का होता है, इस तरीके से। ये मान लिया क्या हो गया हमारा Circle. अब ये क्या है, बना कैसे है, ये क्या होता है बेटा, कलेक्शन ऑफ पॉइंट्स। क्या होता है, collection of points which are at a constant distance. यहाँ पे मान लिया क्या है, इसका सेंटर मान लिया जाता है। अब इसके कांस्टेंट डिस्टेंस से मान लिया यहाँ पे 2 सेंटीमीटर का डिस्टेंस है, 2 सेंटीमीटर डिस्टेंस पे चारों तरफ अगर हम पॉइंट लेते हैं और उनको ज्वाइन करते हैं तो वो क्या कहलाता है हमारा collection of point from a fix distance. और इससे क्या फॉर्म होता है हमारा, एक Circle फॉर्म हो जाता है। अब दूसरी चीज़ जो होती है वो क्या होती है, ये एक प्लेन के अंदर होना चाहिए बेटा, या तो एक्स एक्सिस में या वाई में या जेड एक्सिस में। ऐसा नहीं है कि आपको एक्स वाई में, वाई जेड में, जेड एक्स में या फिर एक्स वाई जेड तीनों एक्सिस में इसको लेना हो। तो ओनली सिंगल प्लेन में होना चाहिए और कलेक्शन ऑफ पॉइंट्स जो होता है from a fix distance is called a circle. I hope ये चीज़ आपको क्लियर हो गई है। नेक्स्ट बात करेंगे हम, अगर मान लिया हमारे पास दो चीज़ गिवन हो, एक Circle गिवन है और एक लाइन गिवन है, तो इन दोनों के बीच में क्या-क्या रिलेशन हो सकते हैं। तो फर्स्ट रिलेशन जो होगा वो क्या होगा कि अगर ये लाइन और ये Circle एक दूसरे के बिल्कुल भी कांटेक्ट में ना हो, the line and the circle have no common point. First point क्या होगा, line and circle have no common point. एक तो ये कंडीशन हो सकती है हमारी। उस केस में क्या होगा बेटा, ये Circle हो गया और जो लाइन होगी ये क्या हो जाएगी, आउटसाइड द Circle, कहीं पे भी हम ड्रॉ कर सकते हैं। सेकंड कंडीशन क्या होगी, line and circle have one common point. क्या हो, एक कॉमन पॉइंट हो दोनों के बीच में। अगर एक कॉमन पॉइंट हो जाएगा तो बेटा किस तरीके से होगा, Circle को वो लाइन जो है कहीं ना कहीं क्या करेगी, टच करेगी, और जिस भी पॉइंट पे टच करेगी वो क्या कहलाएगा, इनका पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट। और इस लाइन को क्या कहा जाता है, इसमें टेंजेंट कहते हैं। ये चीज़ आपको बहुत बार सुनने में मिलेगी, टेंजेंट वर्ड। टेंजेंट जो होता है एक लाइन होती है जो Circle के आउटर साइड को टच करते हुए जाती है। थर्ड पॉइंट देखेंगे अपना, थर्ड पॉइंट जो है नेक्स्ट है, if there is two common contact point, line और Circle के बीच में, line and circle have two common points, अब दो कॉमन पॉइंट्स हो तो इस केस में क्या हो सकता है हमारा, ये Circle हो गया हमारा, और इसमें कहीं से भी ये लाइन ड्रॉ कर दी तो ये यहाँ पे क्या होगा, Circle और लाइन के बीच में क्या हो गया, दो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट ए और बी। इस लाइन को क्या कहते हैं हम, अपनी सीकेंट कहते हैं। अगर कोई Circle को दो जगह ऐसे कट करती है लाइन तो उस लाइन को क्या कहा जाता है, सीकेंट कहा जाता है। I hope ये तीनों पॉइंट्स आपको अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। अब टेंजेंट से रिलेटेड तीन पॉइंट पढ़ते हैं। अगर हमारा पॉइंट और Circle के बीच में रिलेशन लिया जाए, पॉइंट और Circle के बीच में, इसमें क्या होगा, if first point क्या लेंगे, if point is inside the circle, अगर Circle को हम, पॉइंट को अगर हम Circle के अंदर ले तो ये हमारा Circle हो गया, इसके अंदर पॉइंट ये ले लिया, तो यहाँ पे क्या होगा बेटा, कोई भी टेंजेंट हम इस पॉइंट से कोई भी ड्रॉ नहीं कर सकते, तो यहाँ पे क्या आ जाएगी, नो टेंजेंट। सेकंड केस है if point is on the circle, क्या हो, अगर पॉइंट को हम किस पे लें, Circle के ऊपर लें, ये हमारा Circle हो गया, कहीं पे भी अगर हम पॉइंट एज्यूम करते हैं, मान लिया ये पॉइंट, तो इस पॉइंट पे क्या कर सकते हैं हम, एट मोस्ट एक सिंगल टेंजेंट ड्रॉ कर सकते हैं, तो यहाँ पे क्या होगी, वन टेंजेंट ड्रॉ हो जाएगी। ठीक है, अब थर्ड केस जो होता है, point lie outside the circle, point lies outside the circle, अगर जो पॉइंट है वो Circle से आउटसाइड लाई कर रहा हो, ये हमारा Circle हो गया, तो यहाँ पे अगर मान लिया कोई पॉइंट है तो इस पॉइंट से क्या कर सकते हैं हम, दो टेंजेंट ड्रॉ कर सकते हैं इस Circle के ऊपर, एक टेंजेंट ये और दूसरी टेंजेंट ये, ये होगी हमारी टी वन टेंजेंट, ये होगी हमारी टी टू टेंजेंट और पॉइंट पी। तो यहाँ पे क्या होगा, हमारी टू टेंजेंट्स ड्रॉ हो सकती हैं। I hope ये पॉइंट्स भी आपको क्लियर हो गए होंगे। तीन पॉइंट्स ये थे Circle से रिलेटेड, थ्री पॉइंट्स ये हैं। चलिए अब देखते हैं अपनी थ्योरम नंबर 10.1 और 10.2 करते हैं। इसमें थ्योरम नंबर 10.1 देखते हैं, क्या कहती है theorem 10.1, the tangent at any point of a circle is perpendicular to the radius through the point of a contact. उसने क्या कहा है कि अगर Circle पे कोई टेंजेंट ड्रॉ की जाए तो जो रेडियस होता है on the point of contact वो क्या होता है बेटा, परपेंडिकुलर होता है। ये चीज़ हमने क्या करनी है यहाँ पे प्रूव करनी है। तो चलिए मैं एक बार Circle ड्रॉ कर लेता हूँ, इसका फिगर ड्रॉ करता हूँ।
यहाँ पे क्या है, मैंने एक Circle ड्रॉ कर लिया है। अब Circle के साथ एक टेंजेंट ड्रॉ करते हैं। ये हमने क्या कर लिया, एक टेंजेंट ड्रॉ कर ली। तो उसने क्या कहा है कि अगर Circle के कांटेक्ट में एक टेंजेंट ड्रॉ करते हैं तो जो भी पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट है, ये हमारा P है जो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट, और ये हमारा है centre, centre of the Circle. तो ये जो होता है ये परपेंडिकुलर होता है, मीन्स ये 90 डिग्री हमने यहाँ पे क्या करना है, प्रूव करना है। तो यहाँ पे एक्स वाई क्या है, हमारी एक टेंजेंट है। कोई भी एक अनदर पॉइंट ले लेते हैं हम इस टेंजेंट के ऊपर, ये मान लिया क्या है क्यू पॉइंट, और क्यू को और ओ को क्या कर लेते हैं, ज्वाइन कर लेते हैं। और जहाँ पे ये Circle को मीट कर रहा है इसका भी कोई नेम टेक लेते हैं, मान लिया इसका नेम है ए। तो सबसे पहले क्या करेंगे हम, थ्योरम करने से पहले सबसे पहले लिखेंगे गिवन क्या है हमारे पास। गिवन लिखते हैं, in a circle O is centre, क्या है, in a circle O is centre, X Y is a tangent having point of contact at P. क्या कहा है, ओ क्या है, एक Circle है, वो ओ क्या है, सेंटर ऑफ द Circle है, एक्स वाई क्या है उसकी टेंजेंट है, और पी क्या है, पॉइंट ऑफ ए कॉन्टैक्ट है। टू प्रूव क्या करना है हमने, टू प्रूव, प्रूव हमने करना है कि जो ओ पी है, ओ पी परपेंडिकुलर किस पे है, एक्स वाई पे। मीन्स ओ पी जो है वो एक्स वाई टेंजेंट के ऊपर क्या है, परपेंडिकुलर है। इसके लिए मैंने क्या की, एक कंस्ट्रक्शन की है। कंस्ट्रक्शन जो की है वो कर लिख लेंगे एक बार। क्या कंस्ट्रक्शन की है, क्यू एक पॉइंट एज्यूम किया था, let Q is a point on X Y, ठीक है। उसके बाद क्या किया हमने, ज्वाइन ओ क्यू, ओ को और क्यू को क्या कर लिया, ज्वाइन कर लिया। और क्या है, A is a point on circle. I hope ये चीज़ आपको क्लियर हो गई है। अब चलते हैं अपने प्रूफ की तरफ। प्रूफ बिल्कुल ईजी है इसका, वो देख लेते हैं क्या है यहाँ पे। अब जो क्यू है बेटा वो क्या है, आउटसाइड द Circle है। क्या है, Q is outside the Circle, और ओपी जो है वो क्या है, रेडियस।
और ए पॉइंट क्या है, ऑन द Circle. तो यहाँ पे देखेंगे बेटा जो ओ ए है वो क्या है, ओ क्यू से स्मॉल है, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, O A is less than O Q. Q outside the circle है, ए ऑन द Circle है, तो ओ ए क्या है, स्मॉल होगा किससे, ओ क्यू से। नेक्स्ट जो होगा O A is equal to किसके है, ओ पी के। O A equal to O P है, दोनों क्या है हमारे रेडियस। अब ये दोनों रेडियस हैं, ओ ए अगर ओ क्यू से लेस देन है तो ओ पी भी क्या होगा, so O P is less than O Q, तो ये भी क्या होगा, ओ क्यू से स्मॉल होगा। अब स्मॉल है यहाँ पे तो क्या लिखेंगे, O P is shortest distance, shortest distance, so we know shortest distance are always perpendicular on a line. जो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होते हैं वो क्या होते हैं, हमेशा परपेंडिकुलर ऑन ए लाइन होते हैं। तो क्या हो गया यहाँ पे प्रूव कर दिया हमने, ओपी जो है वो किस पे है, परपेंडिकुलर ऑन एक्स वाई। इसको क्या लिख देंगे, हैंस प्रूव्ड। I hope ये थ्योरम आपको अच्छे से क्लियर हो गई होगी। कहीं पे कोई डाउट हो तो मुझे कमेंट करें, अदरवाइज इस चैनल को सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट थ्योरम देखते हैं अपनी 10.2। Theorem 10.2 देखते हैं बेटा अपनी 10.2। क्या कहा गया है theorem 10.2 में, the length of tangent drawn from an external point. अब सबसे पहले मैंने जो स्टार्टिंग में ही बताया था बेटा, क्या है कि अगर कोई Circle से बाहर पॉइंट लिया जाता है तो कितनी टेंजेंट्स ड्रॉ हो सकती हैं, टू टेंजेंट्स ड्रॉ हो सकती हैं। तो उसने क्या कहा है कि अगर Circle के बाहर से कोई एक पॉइंट लेके और टेंजेंट ड्रॉ की जाए तो दोनों टेंजेंट की लेंथ जो होती है वो क्या होती है, इक्वल होती है। ये चीज़ हमने क्या करनी है, प्रूव करनी है। ये हमारा Circle हो गया, इसके आउटसाइड क्या कर लेता हूँ मैं, एक पॉइंट एज्यूम कर लेता हूँ। ये पॉइंट मैंने क्या कर लिया यहाँ पे, आउटसाइड द Circle एज्यूम कर लिया पी पॉइंट। अब इस पी से क्या करते हैं हम, इस Circle के ऊपर टेंजेंट ड्रॉ करते हैं। एक टेंजेंट ये ड्रॉ कर दी मैंने, दूसरी टेंजेंट क्या करते हैं, ये ड्रॉ कर ली। इस तरीके से मैंने दो टेंजेंट ड्रॉ कर ली। यहाँ पे इसका पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट मान लिया क्या है, आर, और यहाँ पे इसका पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट मान लिया क्या है, क्यू। अब यहाँ से लेके इसको ज्वाइन कर लेते हैं, इन दोनों पॉइंट्स को सेंटर से क्या कर लिया, ज्वाइन कर लिया। अभी हमने theorem नंबर 10.1 में पढ़ा था कि अगर टेंजेंट के ऊपर सेंटर से कोई लाइन आती है तो वो क्या होती है बेटा, परपेंडिकुलर होती है। तो ये क्या है हमारे पास, 90 डिग्री। I hope ये चीज़ क्लियर है। अब हमने क्या करना है, क्या प्रूव करना है कि पी क्यू जो है वो पी आर के इक्वल है। इसको प्रूव करने के लिए क्या करना पड़ेगा, हमें दो ट्रायंगल है हमारे पास ओ क्यू पी, और ओ आर पी, इस ट्रायंगल ट्रायंगल 1 को और ट्रायंगल 2 को हम क्या कर देंगे, एक दूसरे के कॉन्ग्रेंट प्रूव कर लेंगे। तो सबसे पहले क्या करेंगे, हमारा थ्योरम करने के लिए क्या करना है, हमें गिवन क्या है वो राइट डाउन करते हैं। गिवन क्या है हमारे पास, circle having O is centre and P is a point outside the circle, ठीक है, और PQ and PR are two tangents. ये क्या है हमें गिवन है ये चीज। प्रूव क्या करना है बेटा, टू प्रूव हमने दोनों टेंजेंट्स को इक्वल लेंथ की प्रूव करनी है। Means P Q is equal to किसके भरना है हमें, पी आर के करना है। तो यहाँ पे क्या कर लेंगे, कंस्ट्रक्शन की है मैंने एक छोटी सी, ओ पी को क्या कर लिया, join, join O P. O P को ज्वाइन करने से क्या हुआ, हमारे पास यहाँ पे दो ट्रायंगल फॉर्म होगी। तो इसका प्रूफ देखते हैं अब कैसे करना है। प्रूफ बिल्कुल इजी है, वो देखेंगे। O Q and O R, O Q and O R are radius. क्या है, ओ क्यू और ओ आर क्या है, रेडियस है। नेक्स्ट जो है angle O Q P is equal to किसके है, angle O R P is equal to 90 degree. क्यों है, tangent to a circle perpendicular to radius on point of contact, कि जहां पे भी पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट होता है रेडियस से वो लाइन क्या होती है, परपेंडिकुलर होती है। या फिर इसको क्या लिख सकते हैं, यूजिंग theorem 10.1। 10.1 थ्योरम का यूज करके क्या होंगे, ये दोनों के दोनों एंगल्स क्या हो जाएंगे हमारे 90 डिग्री। अब बात करते हैं in triangle O Q P and triangle O R P की। इन ट्रायंगल्स के अंदर देखेंगे बेटा, O P is equal to किसके है, O P. O P O P क्या है दोनों में कॉमन है। आई होप ये चीज़ क्लियर है। नेक्स्ट बात करेंगे O Q is equal to किसके है, ओ आर के, रेडियस है, ये भी दोनों इक्वल होंगे। और angle O Q P is equal to किसके है, एंगल ओ आर पी के, ये दोनों क्या हैं 90 डिग्री। अब टू साइड्स और एक एंगल 90 डिग्री हो गया हमारा, तो दोनों ट्रायंगल्स क्या हो गए एक दूसरे के congruent. So Triangle O Q P congruent होगी बेटा किसके, ट्रायंगल ओ आर पी के। अब दोनों ट्रायंगल्स इक्वल कॉन्ग्रेंट हैं तो उनकी साइड्स भी क्या होंगी, इक्वल होंगी। तो यहाँ पे क्या लिख देंगे, so P Q is equal to किसके हो जाएगा, पी आर के, बाय सी पी सी टी। इसको क्या लिख देंगे, हैंस प्रूव्ड। आई होप ये theorem 10.2 आपको अच्छे से क्लियर होगी होगी। कहीं पे कोई डाउट हो तो मुझे कमेंट करें, अदरवाइज इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। Thank you students.